Assalam o alikum viewers, welcome to my channel saba's style. Viewers, आप सब कैसे हैं? Aj ki is video me mein आपके साथ बहुत ही stylish kurti design share करूंगी। यहाँ पर हमने सिंपल कुर्ती की cutting कर ली है और अभी हम इस हमने ये cut work kurti design बनाना है, तो इसके लिए हम पहले इसकी लेंथ की मेजरमेंट ले लेते हैं ताकि हम उसी हिसाब से अपने बुकरम की cutting कर लें। तो अगर आपको सिंपल कुर्ती की cutting नहीं आती तो आप मेरे चैनल को विज़िट कर लीजिएगा, आपको सिंपल कुर्ती की cutting भी की वीडियो भी मिल जाएगी। अभी यहाँ पर ये मेरी लेंथ जो है 37 इंच तक है, मैंने इसको 35 इंच तक रेडी करना है और इस तरफ घेरे तक हमने लगानी है, तो ये पन-, ए, 50 इंच तक मैं, ए, इसकी बुकरम की लेंथ ले लूँगी, एक तरफ हाफ साइड और 50 इंच दूसरी तरफ। टोटल हमने 100 इंच तक, 100 इंच तक हमने बुकरम की यहाँ पर लंबाई लेनी है और चौड़ाई हमने 1.5 इंच तक लेनी है। ये 1.5 इंच तक चौड़ाई में और पचास इंच तक आपने लंबाई में हाफ साइड के लिए और 50 इंच तक दूसरी साइड के लिए आपने बुकरम cutting कर लेना है। अगर आपकी लंबाई इतनी ज़्यादा ना हो आपके पास ये वाली बुकरम की पट्टी, तो आप, अ, सिलाई से जोड़ लगा लीजिएगा और पट्टी को लंबाई में आप इस तरह से अपनी शर्ट के मुताबिक इसकी लेंथ बढ़ा लीजिएगा। अभी मैं आपको ये डबल पट्टी मेजर करके बता रही हूँ। आपने भी ऐसे डबल पट्टी आपने जितना हमने मेजर किया उससे 1 से 2 इंच तक आपने एक्स्ट्रा ही लेना, कम नहीं लेना। अभी हमने इस डबल पट्टी को क्या करना है, इसको हमने इस तरह डबल ही बराबर रखकर हमने फिर से इसको फोल्ड कर लेना है। इसको हमने साइज़ में छोटा कर लेना है ताकि हमें इसकी cutting करने में आसानी हो और थोड़ा सा ही हम इसको क-, cutting करें और हमारी सारी बुकरम जो है वो cutting हो जाए। अगेन हम इसे फोल्ड कर लेते हैं और अभी ये 8 लेयर में मेरा यहाँ पर बुकरम है। अब मैंने इसे चारों तरफ से बिल्कुल बराबर कर लिया। अब इसके सेंटर में मैं यहाँ पर सिलाई लगा लूँगी बड़े टांका करके, ताकि ये अच्छी तरह से, ए, अटैच हो जाए, अच्छी तरह से सेट हो जाए। अ, जब हम इसे, अ, cutting करें तो अब हमें कोई मुश्किल ना हो। तो हमने यहाँ पर सेंटर में सिलाई लगा ली है। अब हमने इसके ऊपर कटवर्क बनानी है, तो कटवर्क हमने इसके ऊपर कुछ इस तरह से बनानी है। ये देखिए, इसके ऊपर 2 इंच तक मैंने चौड़ाई में कटवर्क बनाने हैं, तो एक कटवर्क हमारा इसके ऊपर हाफ बनेगा एंड से। अभी ये डबल वाली साइड से हम शुरू कर रहे हैं और यहाँ से हमने 2 इंच पर निशान लगा लेना है। ऐसे ही हमने आगे की तरफ दो दो इंच पर हमने निशान लगा लेना है। 2 इंच तक हमने कटवर्क की चौड़ाई लेनी है और इस तरफ से हमने 1.5 इंच तक बुकरम रखा हुआ है, तो हाफ इंच पर हम निशान लगा लेते हैं और हाफ इंच से ऊपर अब हमारा 1 इंच तक बुकरम है और इसी 1 इंच के ऊपर आपने इस तरह से गुलाई करनी है।
ये दो कट वर्क मैंने ऐसे मार्क कर ली, ऐसे बाकी सारे हम कट वर्क मार्क कर लेते हैं। ये एंड से मेरा एक हाफ कट वर्क बन गया था तो इसको भी मैंने निशान लगा लिए हैं। अब हम इन सारे कट वर्क की जैसे हमने गुलाई में निशान लगाया था वैसे ही हमने इसकी cutting कर लेनी है इस तरह से। ये सारा हम गुलाई में इसको cutting कर लेते हैं। ये सारा हमने cutting कर लिया। अब हम इसकी सिलाई को निकाल देंगे, जो हमने सिलाई यहाँ पर लगाई थी उसको हम खोल देंगे ताकि सारे हमारे बुकरम अलग अलग हो जाएं। अब ये देखें, ये अब बुकरम के चार पीस हो गए हैं और जहाँ से हमारा ये हाफ आया था ना जिस साइड से, उसी साइड से आपने ये लंबाई में इस तरह इसको बराबर रखकर प्रेस कर लीजिएगा, ये भी आपका कटवर्क बन जाएगा। और ये दो साइड एक तरफ लगेंगी और ये दो साइड दूसरी हाफ कुर्ती की दूसरी साइड पर। अभी हमने इसको अपनी कुर्ती के ऊपर कुछ इस तरह से आपने स्टिच करना है, मैं आपको सॉरी पेस्ट करना है प्रेस की मदद से। मैं अभी आपको इसको बता देती हूँ। आपने एंड से दामन से एक इंच तक छोड़कर आपने इस कटवर्क को रखना है और साइड से जो कुर्ती को मैंने ये नहीं किया कि फ्रंट साइड मैंने बड़ी cutting कर ली हो, फ्रंट और बैक साइड मैंने सेम ही cutting की है चौड़ाई में, ठीक है। और यहाँ से आपने सेंटर से कुर्ती को एक पैर तक आपने छोड़कर फिर आपने लगाना है। जब हम इसे ओपन करेंगे तो हाफ इंच का हमारा सेंटर में गैप होना चाहिए। और एंड से ये देखें, एंड से भी आपने एक इंच तक, पौने एक इंच तक छोड़कर ही लगाना, क्योंकि इतनी मैंने लंबाई में अपनी कुर्ती को एक्स्ट्रा cutting किया हुआ है। अभी ये देखें, और इसकी नोक भी आप देख लीजिएगा अभी दामन से। ये देखें सेंटर में हाफ इंच का गैप है कटवर्क के, ऊपर से कम था तो हमने कम रख दिया क्योंकि ऊपर से हमारा नेक cutting हो जाना है, तो कम भी हो गया तो खैर है। और अभी दामन से आप लोग देख लें, आपने कटवर्क को इस तरह रख कर यहाँ पर दामन से पेस्ट करना है, इस तरह से आपकी गुलाई आनी चाहिए, ठीक है। ये आपने पेस्टिंग इसकी कर लेनी है। अब हम कुर्ती को सेंटर से cutting करेंगे। जब हम cutting करेंगे तो दोनों तरफ आप देख लें बुकरम के साथ एक एक पैर का हमारा फैब्रिक आ रहा है। पूरी हम लंबाई में इसको सेंटर से cutting कर लेते हैं क्योंकि हमने इस open shirt बनाना है, तो पहले पहले cutting कर लें, बाद में कर लें, आपकी अपनी मर्ज़ी है। लेकिन ये देखिए अभी मैंने पहले पेस्ट कर लिया था आसानी से, अब cutting कर लिया ताकि बराबर पेस्टिंग हो। अब हमने सिंपल फैब्रिक लेना है, दो इंच तक उसकी चौड़ाई लेनी है। ये देखिए बुकरम हमने डेढ़ इंच तक cutting किया था, चौड़ाई हम इसकी दो इंच तक लेंगे क्योंकि हाफ इंच तक हमने इसके साथ एक्स्ट्रा फैब्रिक रखना है और उसको हमने फोल्ड करना है। अब ये इसकी लेंथ वाली पट्टी है और ये इसकी दामन वाली पट्टी है। दामन वाली जो पट्टी है आपने इसको इस तरह से यहाँ पर स्टिच कर लेना ताकि हमारी जो नोक भी है दामन की और घेरे की नोक वो बहुत सफाई के साथ बने। तो हमने यहाँ पर इस पट्टी को इस तरह से जो हमारी लेंथ वाली पट्टी उसकी लेंथ वाली साइड पर आपने इस तरह से स्टिच कर लेना है।
ये आपने स्टिच कर लिया। अब हमने इसके ऊपर अपनी घेरे को इस तरह से नोक को हमने रखना है। ये देखिए मैं आपको रख कर दिखा देती हूँ। ये कुछ इस तरह से हमारे यहाँ पर नोक भी बन जाएगी बहुत ही सफाई के साथ। अभी हम इसको स्टिच भी कर लेते हैं। ये वाला जो सिंपल फैब्रिक है ये मैंने अपनी कैपरी में से लिया आपकी मैं, क्योंकि मेरी ये चिकन की सारी ये शर्ट है सारी इसके ऊपर एम्ब्रॉयडरी है, तो अंदर वाली साइड पर एम्ब्रॉयडरी जो है वो हमें चुभे ना, तो इसलिए मैंने यहाँ पर सिंपल फैब्रिक यूज़ किया। आपकी कुर्ती कोई और भी हो सकती है, प्रिंटेड सूट पर भी आप बना सकती हैं और सिंपल पर भी आप ये डिज़ाइन बना सकती हैं। तो अभी हमने उस फैब्रिक को नीचे रखा है और हमने कटवर्क के साथ साथ हमने ये सारी सिलाई लगानी है। और नीचे और ऊपर वाली फैब्रिक दोनों की सीधी वाली साइड आपने एक दूसरे की तरफ रखनी है सिलाई लगाते वक्त। अब हमने एक पैर तक छोड़कर एक्स्ट्रा जो फैब्रिक है वो सारा हम cutting कर लेंगे और इसके सेंटर में हमने यहाँ पर इस तरह कट लगा लेना। ये ऊपर तक आपने सारा cutting करना है, मैं आपको थोड़ा सा cutting करके बता रही हूँ। उसके बाद आपने इसको तरह इस तरह से पलटा लेना है। cut work आपने अच्छे से निकाल कर इस तरफ से अपने बुकरम के बराबर फैब्रिक जो एक्स्ट्रा है उसे अंदर की तरफ कवर करके प्रेस कर लेना है। अब हम दूसरी साइड की नोक बनाएंगे, तो जब आपने दूसरी साइड की नोक बनानी है तो आपने फैब्रिक को दूसरी तरफ लगाना है। पहले हमने इस तरफ लगाया था, अब हम दूसरी तरफ लगाएंगे। ये देखें इस तरह से इसकी नोक आएगी। इसको भी वैसे ही हम हाफ साइड को रेडी कर लेंगे। और एक और चीज़, यहाँ से आपने कट लगा लेना है नोक से, दामन से, ताकि दोनों तरफ से फैब्रिक इस तरह से आसानी से फोल्ड हो जाए। ये देखिए अभी मैं प्रेस कर लेती हूँ, फिर आपको दिखाती हूँ। तो ये मैंने प्रेस कर लिया सीधी वाली साइड से भी और उल्टी वाली साइड से भी। हमारा जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था हमने बुकरम के बराबर रखकर उसे अंदर की तरफ फोल्ड करके प्रेस से बिठा लिया। और नोक भी मेरी देख लें कितनी सफाई के तैयार साथ तैयार हुई है। अब हमने इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। आपने यहाँ पर व्यूअर्स सीधी कुर्ती के ऊपर सिलाई लगानी है जैसे मैं लगा रही हूँ। यहाँ पर हमने उल्टी वाली साइड से हमने पैसे प्रेस से फोल्ड किया हुआ है, लेकिन सिलाई हम सीधी वाली साइड पर रख कर लगाएंगे ताकि हमारी सिलाई आगे पीछे ना हो, बिल्कुल सीधी हमारी बराबर सिलाई है। ये हमने बुकरम के किनारे किनारे पर हमने ये सिलाई लगानी है। दामन पर भी नीडल को हम अंदर रख कर हम इस तरफ सिलाई लगा लेंगे। ये देखिए उल्टी वाली साइड से भी आप देख लें, बहुत ही सफाई के साथ हमने इसको तैयार कर लिया। अब ऊपर से हमने अपना नेक जो है वो फाइव इंच तक मैंने डीप रखना है और उससे जितना आपने डीप नेक अपना cutting करना है ना, उससे आपने एक इंच तक और आपने यहाँ पर एक्स्ट्रा ले लेना है, ठीक है।
ऊपर से फाइव इंच तक मेरा नेक है तो यहाँ से मैं छः इंच तक डीप रख कर फिर मैं यहाँ पर लगाना स्टार्ट करूँगी। फैब्रिक इसके सेंटर में हम लगाएंगे। फैब्रिक की चौड़ाई मैंने यहाँ पर चार इंच तक ली है और ऊपर से हमने फैब्रिक को एक इंच तक इस तरह से फोल्ड करना है। और यहाँ से जो हमने सिलाई लगाई है उस सिलाई से हाफ इंच तक आपका एक्स्ट्रा होना चाहिए फैब्रिक, क्योंकि उसी सिलाई के ऊपर रख कर हमने सिलाई लेनी है, तो इसलिए हाफ इंच तक कपड़ा हमने सिलाई में लेना है, तो वो हमारा इस कटवर्क से आगे की तरफ फैब्रिक हमारा जाएगा। अभी यहाँ पर हम हाफ इंच तक कपड़ा सिलाई में लेकर ये जो हमने सिलाई लगाई उसी सिलाई के ऊपर रखकर हमने इसको लंबाई में स्टिच कर लेना है। और एंड से व्यूअर्स हमने यहाँ से फ्रंट साइड से दस इंच का मैं यहाँ पर इसका चाक रख रही हूँ। चाक से भी हम हाँ एक इंच तक एक्स्ट्रा फैब्रिक cutting कर लेंगे और उसे हम अपने अपने चाक के मुताबिक दस इंच तक एंड से छोड़कर डबल कर लेंगे। यहाँ से सिलाई को मैं डबल कर लूँगी। और अभी हमने ये हाफ साइड इसकी रेडी कर ली है। ऐसे ही हम दूसरी साइड भी इसकी कटवर्क सारी तैयार कर लेंगे, प्रेस कर लेंगे और उसके बाद हम सारी सिलाई लगाने के बाद फिर हम ये देखें हम इसके साथ अपनी हाफ साइड स्टिच करेंगे। अभी हमने इसको ऊपर से बिल्कुल बराबर रखना है। ये देखिए हमने दोनों साइड के कटवर्क हमने बिल्कुल बराबर रखने हैं, क्योंकि हमने इसको प्रेस करते वक्त ही दोनों को आपने प्रेस करते वक्त ही बराबर आपने प्रेस करना है, फिर आपकी stitching भी वैसे ही सफाई के साथ होगी। और सेंटर में जितना हमने गैप रखा था ना प्रेस करते वक्त हाफ इंच का, उतना ही अभी आपने गैप रखना है इसके सेंटर में। अगर आप कम कर देंगी तो फिर आपकी शर्ट जो है वो फिटिंग में कम हो जाएगी, तो इसलिए आपने बराबर जितना हमने पहले गैप रखा था पेस्टिंग में उतना ही आपने गैप ले लेना है। और ये देखिए हमारे खूबसूरत सा फ्रंट cut work तैयार हो गया। अब हम इसका नेक cutting कर लेते हैं। तो सिंपल सा मैंने इसका गोल गला बनाना है। तो यहाँ पर चार इंच तक मैंने बुकरम को डबल कर लिया है। आठ इंच तक इसकी चौड़ाई थी, हमने डबल करके रखा है, तो अभी ये हम चार इंच तक आ रहा है। और यहाँ से हमने नेक को आ, मैं यहाँ से छः इंच तक खुला रख रही हूँ, तीन इंच तक मैंने इसकी चौड़ाई ली है और डीप जो है मैं पाँच इंच तक ले रही हूँ। स्मॉल साइज़ की मैं शर्ट बना रही हूँ तो इसलिए मैं छोटे साइज़ का गला बना रही हूँ। आप अपने हिसाब से साइज़ को एडजस्ट कर सकती हैं, कम ज़्यादा कर सकती हैं। अभी तीन इंच तक चौड़ाई में और पाँच इंच तक डीप रख कर मैंने नेक की गुलाई में निशान लगा लिया। अभी हमने इसकी ऐसे ही cutting कर लेनी है। उसके बाद हम इसके साथ एक इंच तक बुकरम छोड़कर एक्स्ट्रा बुकरम भी हम इसका cutting कर लेंगे। ये देखें कुछ इस तरह से।
तो ये हमारा गोल नेक जो है वो हमने रेडी कर लिया है और अब इस नेक को हमने अपने अलग फैब्रिक के ऊपर पेस्ट कर लेना और इसको हमने सेंटर से हाफ कर लिया, हाफ ही हमने इसको पेस्ट करना है। ये देखें इस तरह से आपने अपने नेक को पेस्ट करना है। चारों तरफ हाफ हाफ इंच तक एक्स्ट्रा फैब्रिक है। सबसे पहले हम साइड वाला जो गुलाई वाला फैब्रिक है ना, साइड से जो हमारी राउंड शेप में आ रही है गुलाई, हमने इसको पहले इस तरह बुकरम के ऊपर रखकर एक पैर की हमने इसके ऊपर सिलाई लगा लेनी है। ये हमने सिलाई लगा लिया। अब हम इसको अपनी कुर्ती के ऊपर स्टिच करेंगे। तो यहाँ पर हमने अपनी जो कुर्ती है उसके ऊपर भी हमने तीन इंच पर निशान लगा लेना है ताकि हमारे नेक की ऊपर से चौड़ाई जो है वो बिल्कुल बराबर आए जितनी हमें चाहिए तैयार यहाँ से। यहाँ पर मैं छोटा सा कट लगा लेती हूँ इस तरह से। और अभी हमने कुर्ती को सीधा रखना है और इसके ऊपर नेक को हमने उल्टा करके रखना है। नेक की सीधी वाली साइड हमारी कुर्ती की तरफ है और बुकरम ये देखिए हमारी तरफ। अब हमने ऊपर से कट के बराबर रखना है और बुकरम के साथ साथ हमने यहाँ से सिलाई लगानी है। और यहाँ से व्यूअर्स आपने इस तरह फैब्रिक को बराबर कटवर्क को रखना है, बुकरम को कटवर्क के, और फैब्रिक को आपने इस तरह अंदर की तरफ ऊपर की तरफ फोल्ड कर लेना है। और यहाँ ये इतना हमने फोल्ड कर लिया। अब आगे की तरफ आपकी यहाँ से गुलाई आ रही है ना कटवर्क की, तो इसको भी आपने इस तरह से फोल्ड कर लेना है। यहाँ हम कट लगा लेते हैं और ये देखें आपने इसको बिल्कुल बराबर कटवर्क के फोल्ड करना है इस तरह से। ये आपका नेक बाहर की तरफ नज़र नहीं आना चाहिए, तो इसलिए हमने अपने कटवर्क के बराबर इसको फोल्ड कर लेना है। अभी हमने इस साइड से भी सेम ऐसे ही करना है, अपने कटवर्क के बराबर रखना है। बराबर रख के यहाँ से हम कट लगा लेते हैं ताकि ये अच्छे से बैक साइड पर ये पलटा जाए। ये देखें इस तरह से हम इसे उल्टी वाली साइड पर मोड़ लेते हैं और ऊपर से भी हमने अपने जो कट लगाया था उसके बराबर हमने नेक को खुला रखना है। ये हमने बुकरम के साथ साथ सिलाई लगा ली। अब हमने हाफ इंच तक छोड़कर एक्स्ट्रा जो बुकरम है वो हमने सारा cutting कर लेना है और इसकी गुलाई में हमने हल्के हल्के कट लगा लेना है। सिलाई को आपने cutting नहीं होने देना। उसके बाद इस बुकरम को हमने उल्टी वाली साइड पर पलटा लेना है और इस बुकरम के हमने यहाँ पर किनारे की पर सिलाई लगानी है, सिलाई नहीं हमने लगानी, इसके ऊपर हमने तरपाई करनी है। ये देखिए सारा बुकरम हमने इस तरह उल्टी वाली साइड पर पलटा कर इसे प्रेस से बिठा लूँगी और इस बुकरम के जो किनारे किनारे पर मैं यहाँ पर इसकी सारी तरपाई कर लूँगी।
ये देखिए इस तरह से इसकी फ्रंट साइड, और यहाँ पर हमने इसके किनारे पर हैंड स्टिच कर लेनी है। अब इसके बाद हम इसके तीरे की सिलाई लगा लेते हैं। तो बैक साइड हम यहाँ पर रखेंगे और इसके ऊपर हम फ्रंट साइड रखेंगे। दोनों की सीधी वाली साइड से एक दूसरे की तरफ है। हाफ इंच तक कपड़ा हमने सिलाई में लेना है और इस तरह से हमने इसकी शोल्डर की सिलाई लगा लेनी है। और व्यूवर्स, अब मैंने इसके साथ मैंने गुम स्लीव्स लगाने हैं, तो इसलिए इसकी साइड की जो सिलाई है वो मैं पहले लगा लूँगी, स्लीव बाद में मैं इसके साथ अटैच करूँगी। और ये हम कुर्ती बना रहे हैं तो एक से डेढ़ इंच तक कपड़ा हमने सिलाई में लिया है। जितनी हमें तैयार कुर्ती चाहिए उतने मैंने निशान लगा लिए हैं। और इसकी साइड को मैं तेरह इंच तक स्टिच कर रही हूँ और यहाँ से हमने सिलाई को डबल कर लेना है। ऐसे ही आपने दूसरी साइड को भी ऐसे ही आपने स्टिच कर लेना है। और कुर्ती को स्टिच करने के बाद अब व्यूवर्स, इसका बैक साइड का हमने गला पहले नहीं बनाया था, इसका हम बैक साइड का भी गला बना लेते हैं। यहाँ पर आपने ढाई तक डीप रखकर इस तरह से गुलाई में आपने नेक को cutting कर लेना है बैक साइड के, और उसके बाद आपने डेढ़ इंच तक का रेप फैब्रिक लेना है और उसको हमने इस तरह तीरे से रखकर बैक गले के ऊपर आपने लगाना है, इस तरह से स्टिच करना है। अब हमने एक पैर तक छोड़कर एक्स्ट्रा जो हमारा फैब्रिक यहाँ से सिलाई में गया होगा वो सारा आपने फैब्रिक cutting कर लेना है और उसके बाद इस पट्टी को हमने उल्टी वाली साइड पर पलटा लेना है और इसके किनारे पर हमने सिलाई लगा लेनी है। ये इस तरह से हमारा बैक गला भी रेडी हो गया। तो अब हम इसके स्लीव्स तैयार कर लेंगे यहाँ पर। तो स्लीव ये मैंने इस तरह से इसके सिंपल से स्लीव cutting किए हैं, स्ट्रेट मैंने इसके स्लीव सिंपल से cutting की है जैसे हमारी कुर्ता स्टाइल में होते हैं। और इसकी फ्रंट साइड पर मैं ये लेस अटैच करूंगी। तो फ्रंट साइड से आपने एक इंच तक फैब्रिक को हम छोड़कर इस लेस को इस तरह से स्टिच कर लेंगे। हमने अपने स्लीव को भी सीधा रखा है और उसके ऊपर लेस को भी सीधा रखा है। बस हमने फ्रंट साइड से हाँ एक इंच तक छोड़कर इस लेस को अटैच कर रहे हैं। अब यहाँ से हमने लेस से जो फैब्रिक हमने एक इंच तक एक्स्ट्रा रखा था उस फैब्रिक को हमने उल्टी वाली साइड पर पलटा कर एक पैर तक हमने फैब्रिक अंदर की तरफ करना है और इस फैब्रिक के किनारे पर हमने सिलाई लगा लेनी है। इस तरह से हमारी लेस भी अटैच हो जाएगी। और अब हम इस स्लीव को और साइड से स्टिच कर लेते हैं क्योंकि शर्ट को तो हमने साइड से पहले स्टिच कर लिया है। और यहाँ से मैं फ्रंट साइड से स्लीव को तकरीबन पाँच साढ़े पाँच इंच तक खुला रखूँगी। सिलाई को हम डबल करेंगे। साइड के एक्स्ट्रा फैब्रिक को हम इस तरह से फोल्ड करके यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे।
और ऊपर से हमने अपने आर्म होल को अपनी कुर्ती के आर्म होल के साथ मेजरमेंट करके बराबर हमने करके यहाँ से निशान लगा लेना है और वहाँ से हमने सिलाई को डबल कर लेना है। अब हम इसके आर्म होल को अपने स्लीव को अपनी कुर्ती के साथ स्टिच करेंगे। तो इसकी साइड की सिलाई, स्लीव की साइड की सिलाई और कुर्ती की साइड की सिलाई दोनों को आपने बराबर रखना है और जो कपड़ा हमने सिलाई से एक्स्ट्रा था उसको आपने इस तरह फोल्ड कर लेना है। और यहाँ पर हमने हाफ इंच तक कपड़ा सिलाई में लेकर कुर्ती को हमने नीचे रखा है और स्लीव को हमने ऊपर रखा है और इस तरह से हमने सारा ये हाफ इंच तक कपड़ा सिलाई में लेकर सारी हमने स्लीव को अपनी कुर्ती के साथ इस तरह से गुलाई में हमने स्टिच कर लेना है। तो हमने इस तरह से अपने शर्ट के साथ गुम स्लीव्स भी अटैच कर ली, ऐसे हम दूसरा स्लीव भी लगा लेंगे। अब इसके बाद इसका जो दामन है ना, फ्रंट साइड तो हमने कटवर्क बनाई है, बैक साइड हमने इस कटवर्क के बराबर रख कर जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था हमने इस तरह से उल्टी वाली साइड पर मोड़ लिया और इसकी जो साइड चाक है, जितना मुझे तैयार दामन चाहिए था उससे जो एक्स्ट्रा फैब्रिक था उसको भी हमने इस तरह से उल्टी वाली साइड पर करके चाक के बराबर हमने रख कर साइड की ये जो हमारी सिलाई इसके बराबर रखकर हमने सारे चाक को भी इस तरह प्रेस से फोल्ड कर लिया। इस तरह से आपकी जो है सिलाई बहुत ही फिनिशिंग के साथ आती है, तो ये प्रेस कर लिया करें। और अभी हमने ये दो इंच तक चौड़ाई में फैब्रिक लिया और इसको हमने बैक साइड का जो दामन है उसके ऊपर हम सिंपल फैशन पट्टी अटैच कर रहे हैं, उसके ऊपर कोई लेस वगैरह नहीं हम लगा रहे। और अभी ये देखिए हमने हाफ इंच तक फैब्रिक अंदर की तरफ फोल्ड करना है और जो हमने बैक साइड की क्रीज डाली थी उसी हमने क्रीज के ऊपर रखकर अपनी ये पट्टी को स्टिच करना है जो हमने निशान लगाया था बैक साइड के ऊपर प्रेस से। अब इस पट्टी को भी हम इस तरह उल्टी वाली साइड पर पलटा कर यहाँ से प्रेस कर लेते हैं अच्छी तरह से। प्रेस हमने कर लिया और अब इसको भी इस तरह इस तरफ से भी हाफ इंच तक फैब्रिक फोल्ड कर लेंगे। एक इंच तक हमने इस पट्टी को तैयार कर लेना है और इस पट्टी के किनारे किनारे पर अब हम सिलाई लगाएंगे। तो बैक साइड के दामन पर हमने ये फैशन पट्टी भी अटैच कर लिया और इसके जो चाक है उसके ऊपर मैं यहाँ पर मगजी लगाऊंगी। आपने सिंपल फोल्ड करने हो तो सिंपल फोल्ड भी कर सकते हैं। और यहाँ पर जो मेरे पास मगजी है वो ये तारी वाली मगजी है और इस मगजी को मैं यहाँ पर चाक के ऊपर स्टिच करूँगी। यहाँ से एक इंच तक हमने बढ़ाकर इस मगजी को लगाना है और यहाँ पर हमने इसकी तारी के साथ साथ हमने सिलाई लगानी है। यहाँ पर भी जो हमने प्रेस से निशान डाला हुआ है उसी निशान के ऊपर रखकर हमने अपनी सिलाई लगानी है और तारी के हमने साथ साथ हमने सिलाई लगानी है। और इस पूरी हमने इस मगजी को ऊपर हमने साइड की जो हमने सिलाई लगाई वहाँ तक हमने स्टिच कर लेना और यहाँ से साइड की सिलाई से जो ऊपर हमारी तारी जाएगी उसको आप cutting कर लीजिएगा अगर आपकी भी इस तरह की मगजी हो, क्योंकि मैं यहाँ से इसलिए cutting कर रही हूँ ताकि वो साइड से ना चुभे ना, तो क्योंकि जितनी ऊपर से कौन सी हमारी नज़र आनी है, तो इसलिए मैंने सोचा यहाँ से cutting कर लूँ। ये देखें, इस साइड से भी और दूसरी साइड से भी मैं ये तीन इंच तक अपनी तारी जो है वो cutting कर लूँगी। ऊपर ऊपर सिलाई से ऊपर जो हम एक इंच तक फैब्रिक लगा रहे हैं ना, वो सिंपल आ जाएगा और बाकी सारी हमारी ये मगजी वैसे ही जैसे हमारी है। इस साइड पर भी हमने प्रेस से जो निशान लगाया उसके ऊपर हमने रखकर इसको स्टिच करना है। हाफ इंच तक हमने साइड से लंबाई से एक्स्ट्रा रखना है। और अब व्यूअर्स यहाँ मगजी से जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक है वो हम cutting कर लेंगे। ये सारा हमारा मगजी के बाहर से हमारा फैब्रिक नज़र नहीं आना चाहिए। ये देखिए इस तरह से हमने cutting कर लेना और इस मगजी को हमने इस तरह से प्रेस कर लेना और प्रेस करने के बाद फिर हम इसकी सिलाई लगाएंगे। ये सारा प्रेस मैंने कर लिया और इस साइड से जो एक्स्ट्रा हमने फैब्रिक लंबाई में हमने ये मगजी का फैब्रिक cutting किया था, इसको हम अंदर की तरफ इस तरह से मोड़ लेंगे। और उसके बाद हमने इसको प्रेस भी अच्छे से कर लिया और इस मगजी के हमने बस किनारे किनारे पर रखकर हमने सिलाई लगानी है। ऊपर से हम इसे इस तरह से बराबर रखेंगे और इस साइड से भी ऐसे ही हमने किनारे की सिलाई लगानी है। और लेंथ में हमने जो एक्स्ट्रा मगजी cutting की थी उसको हमने अंदर की तरफ इस तरह से फोल्ड कर लेना है और यहाँ से हम सिलाई को डबल कर लेते हैं। ऐसे ही हम दूसरे चाक को भी तैयार कर लेंगे। तो इस तरह से हमारी जो कुर्ती है वो रेडी हो चुकी है। साइड से भी आप देख लें। और अभी हम इसको ओपन करेंगे, सीधा करेंगे और इसके जो हम cut work है यहाँ पर हम पर्ल्स को अटैच करेंगे, क्योंकि ये cut work हमने इस तरह ओपन अच्छे नहीं लगेंगे, ये ऊपर को उठेंगे तो बुरे लगेंगे। तो हम इसके सेंटर में ये छोटे साइज़ का मैं पर्ल अटैच कर रही हूँ। ये जो बीड्स है ना, ये देखें सेंटर का गैप इससे फिल हो रहा है। मैंने थोड़ा सा गैप रखा है सेंटर में हाफ इंच का, तो उसी साइज़ के मुझे यहाँ पर पर्ल्स भी मेरे पास मौजूद थे। तो अगर आपने बड़े साइज़ के लगाने, वैसे तो छोटे साइज़ के ही अच्छे लगेंगे, लेकिन अगर छोटे साइज़ के ना हो, आपने बड़े साइज़ के पर्ल्स लगाने हो तो आप फिर उसी हिसाब से सेंटर का गैप रखिएगा। अब ये देखिए cut work के सेंटर में हमने इसको स्टिच करना है। ऊपर से नेक से हमने एक cut work छोड़कर फिर हमने इस पर्ल को अटैच करना स्टार्ट करना है। और ये सारे cut work के आपने ऊपर नहीं अटैच करना। ये देखिए अभी आप मैं आपको साथ साथ बता भी रही हूँ और सिखा भी रही हूँ। अभी आपने ये सारा डबल टांका लगाकर फिर आपने इस पर्ल को अटैच करना है। ये देखिए कितना खूबसूरत लग रहा है। यहाँ से डबल टांका लगा लेती हूँ मैं ताकि ये निकले नहीं हमारा जो हमने पर्ल यहाँ पर अटैच किया अभी। अब यहाँ से हमने सारे cut work के पर मैं नहीं लगा रही, वो फिर ज़्यादा भरा भरा हो जाएगा, अच्छा नहीं लगेगा। एक cut work छोड़कर एक cut work के ऊपर मैं ये पर्ल्स अटैच कर लूँगी चाक तक अपने।
ऊपर से चाक तक हमने लगाना है, एंड तक दामन तक नहीं हमने कट वर्क इस पल्स को लगाना। तो ये हमारी kurti design बिल्कुल रेडी हो चुकी है। बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही स्टाइलिश डिसेंट सी हमने ये kurti design रेडी कर ली है और कट वर्क हमने इसकी सारी फ्रंट और दामन पर रेडी किया है। तो आई होप आज का मेरा डिज़ाइन आपको ये ज़रूर पसंद आया होगा। अगर डिज़ाइन अच्छा लगा तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताया करें। आपके कमेंट का मैं बहुत वेट करती हूँ। आप लोग वीडियो देख लेते हो लेकिन आप लोग कमेंट नहीं करते, तो प्लीज़ कमेंट किया करें ताकि मुझे पता चले कि आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं, अच्छी लग रही हैं डिज़ाइंस, और मैं आप लोग के लिए मज़ीद मुझे आइडियाज़ हो जाएँ कि आप लोग को किस तरह की डिज़ाइनिंग पसंद है, तो मैं मज़ीद आप लोग के साथ अच्छी अच्छी वीडियोज़ शेयर किया करूँ। तो आज की वीडियो में इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में फिर मुलाकात होती है, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा, अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। Thanks for watching.